हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे सी यूट्यूब चैनल में क्या आपने कभी ऐसा रोबोट देखा है जो पानी में स्नोव पे और जमीन पे भी चल सके नहीं ना तो फिर अब देखिए ये है वेलोक्स जो प्लाइंट एनर्जी सिस्टिम द्वारा बनाया गया है ये वेलोक्स रोबोट पानी में उसके साथ रेट, कंकर, वर्ट और अन्यठोस जगाँ पर काम करने के लिए बनाय गया है इसका यूद्स मिलिट्री भी किसी ओपरेशन के लिए कर सकते है ये रोबोट समंदर की दुनिया की खोज करने के लिए सक्षम है इस वेलोक्स रोबोट को वर्साटाइल बनाते है उसके ये पंक जो काफी हद तक स्टिंग रे की याद देते है ये रोबोट पानी में तुरंत ही रिवर्स डारेक्शन में मोड ले सकता है इसका यूज दरसल किसी autonomous underwater vehicle और remotely operated vehicle की तरह पानी में या जमीन पे किया जाता है ये रोबोट पानी में और पानी पे भी चल सकता है किसी भी rescue operation में जैसे की बर्प में पसे लोगों की जान बचाने में ये help करेगा इसी पेशेवर गोता खोर के लिए ये पसंदिता रोबोट बनीगा इसमें ना कोई प्रोपेलर शाप्ट है इस वज़े से ये अंडर वाटर की एको सिस्टिम को परेशान भी नहीं करेगा है ना कमाल का रोबोट आपको ये रोबोट कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए और ये रोबोट आपके दोस्तों रिष्टदारों और फैमिली से भी शेयर करें और एसा ही नहीं नहीं स्टार्ट अप एंड टेक्नोलोजी रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्स्राइब करें आपका भूह मल्य समय देने के लिए धन्यवाद